Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए सेवन्थ क्लास हमारा राजस्थान बुक चल रही है जिसमें अंतिम चैप्टर है महात्मा गांधी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बहुत ही अच्छी लाइन जो है वो महात्मा गांधी के बारे में यहाँ लिखी हुई है, खुद वो बदलाव बनिए जो आप दुनिया में देखना चाहते हैं। तो मुझे तो ये लाइन बहुत अच्छी लगी है कि यदि आप दुनिया को देखना चाहते हैं कि दुनिया जो है वो अच्छी दिखे, आपको हर चीज अच्छी नजर आए, तो उसके लिए सबसे पहले खुद को बदलना होगा। यदि हम खुद बदल गए तो हमें सब कुछ अच्छा नजर आएगा। तो खुद वो बदलाव बनिए जो आप दुनिया में देखना चाहते हैं। तो इसके लिए जरूरी है खुद को बदलना, ठीक है। गांधी जी ने अपनी आत्मकथा में अपने जन्म से 1920-21 तक की घटनाओं के बारे में लिखा है। पोरबंदर के शुरुआती दिन, स्कूली जीवन का लड़कपन, तेरह साल की उम्र में ही शादी हो जाने की घटनाओं का उन पर प्रभाव से इस महान व्यक्तित्व को करीब से समझा जा सकता है। तो इनका विवाह जो है वो बहुत ही कम उम्र में हो जाता है और जो भी इनकी घटनाएँ होती हैं इनका सभी का इनके व्यक्तित्व पर जो है वो प्रभाव पड़ता है। साथ ही उस समय जो देश का वातावरण था, सामाजिक जीवन था, उसकी झलक भी दिखाई देती है। गांधी जी ने अपनी पत्नी को बताकर ब्रह्मचर्य का व्रत भी ले लिया था। राजनीति में उनके द्वारा किए गए सत्य, अहिंसा और सत्याग्रह के सफल प्रयोगों की जानकारी मिलती है। यहाँ हम गांधी जी के एक प्रयोग का उनके शब्दों में ही अध्ययन करेंगे। तो देखिए सबसे पहले है साथी। ब्रजकिशोर बाबू और राजेंद्र बाबू की तो एक अद्वितीय जोड़ी थी। उन्होंने अपने प्रेम से मुझे इतना पंगु बना दिया था कि उनके बिना मैं एक कदम भी आगे नहीं जा सकता था। उनके शिष्य कहिए अथवा साथी शंभू बाबू, अनुग्रह बाबू, धरणी बाबू और रामनवमी बाबू, ये वकील लगभग निरंतर मेरे साथ रहते थे। तो ये गांधी जी के खुद के ही शब्द हैं। तो यहाँ हम गांधी जी के बारे में ही पढ़ रहे हैं कि गांधी जी के द्वारा खुद के ही जो शब्द हैं वो क्या थे कि साथ ही इनके शंभू बाबू, अनुग्रह बाबू, धरणी बाबू और रामनवमी बाबू, ये वकील लगभग निरंतर मेरे साथ रहते थे। विंध्या बाबू भी समय समय पर साथ रहते थे। ये तो बिहारियों का संग हुआ, उनका मुख्य कार्य था लोगों के बयान लेना। अध्यापक कृपलानी इसमें सम्मिलित हुए बिना कैसे रह सकते थे। स्वयं सिंधी होते हुए भी वे बिहारी से भी बढ़कर बिहारी थे। मैंने ऐसे सेवक कम देखे जिनमें वे जिस प्रांत में जाएं उसमें पूरी तरह घुल मिल जाने की शक्ति हो और जो किसी को यह मालूम न होने दे कि वे दूसरे प्रांत के हैं। इनमें थे कृपलानी, उनका मुख्य काम था द्वारपाल का।
दर्शन करने वालों से मुझे बचा लेने में उन्होंने इस समय अपने जीवन की सार्थकता समझ ली थी। किसी को वे विनोद करके मेरे पास आने से रोकते थे तो किसी को अहिंसक धमकी देते थे। रात होने पर अध्यापक का धंधा शुरू करते और सब साथियों को हंसाते थे और कोई डरपोक पहुँच जाए तो उसे हिम्मत बांधते थे। तो ये जो लाइनें हैं वो कौन कह रहे हैं? गांधी जी कह रहे हैं। तो ये जो हम पढ़ रहे हैं ये है सत्य के प्रयोग गांधी जी की आत्मकथा। तो देखिए गांधी जी जो हैं वो अपने साथियों के बारे में यही सब कुछ बता रहे हैं। यहाँ पर किस तरह के उन्होंने जो है वो हर तरीके से दोस्तों के बीच में रहकर, गाँव में रहकर या फिर जो आंदोलन है वहाँ भाग लेकर जो है वो किस तरीके का अनुभव जो है उन्होंने प्राप्त किया था। तो मौलाना मजहरुल हक ने मेरे सहायक के रूप में हक दर्ज करा रखा था और वे महीने में एक दो बार दर्शन दे जाते थे। उस समय के उनके ठाट बाट और दबदबे में और आज की उनकी सादगी में जमीन आसमान का अंतर है। हमारे बीच आकर वे हमसे हृदय की एकता साध जाते थे, पर अपनी साहबी के कारण बाहर के आदमी को वे हमसे अलग जैसे जान पड़ते थे। तो देखिए जिस तरीके से कुछ व्यक्ति होते हैं जिनको डायरी लिखने का शौक होता है तो वो चीज़ों को जो है संजो कर क्या लिखते चले जाते हैं और जो भी घटनाएँ उनके साथ हो रही होती हैं, जो भी एक्सपीरियंस वो लेते हैं वो वहाँ दर्ज कर देते हैं। इसी तरीके से गांधी जी थे। जैसे जैसे मुझे अनुभव प्राप्त होता गया वैसे वैसे देखा कि चंपारण में ठीक से काम करना हो तो गाँव में शिक्षा का प्रवेश होना चाहिए। लोगों का ज्ञान दयनीय था। गाँव के बच्चे मारे मारे फिरते, माता पिता दो तीन पैसे की आमदनी के लिए उनसे सारे दिन नील की खेती मजदूरी करवाते थे। उन दिनों वहाँ पुरुषों की मजदूरी दस पैसे से अधिक नहीं थी, स्त्रियों की छह पैसे और बालकों की तीन पैसे थी। चार आने की मजदूरी करने वाला किसान भाग्यशाली समझा जाता था। साथियों से सलाह करके पहले तो छह गाँवों में बालकों के लिए पाठशालाएँ खोलने का निश्चय किया। शर्त यह थी कि उन गाँवों के मुखिया मकान, शिक्षा का भोजन जो है वो व्यय दें और उसके दूसरे खर्चे की व्यवस्था जो है वो हम करें। तो यहाँ के गाँवों में पैसे की विपुलता नहीं थी, पर अनाज वगैरह देने की शक्ति लोगों में थी, इसलिए लोग कच्चा अनाज देने को तैयार हो गए थे। तो किस तरीके से गाँव में पाठशालाएँ खोलने का विचार उन्होंने किया, यहाँ निश्चय किया, तो उसके बारे में बता रहे हैं। महान प्रश्न यह था कि शिक्षक कहाँ से लाएँ? बिहार में थोड़ा वेतन लेने वाले अथवा कुछ न देने वाले अच्छे शिक्षकों का मिलना कठिन था। मेरे, मेरी कल्पना यह थी कि साधारण शिक्षक के हाथ में बच्चों को कभी नहीं छोड़ना चाहिए। शिक्षक को अक्षर ज्ञान चाहे थोड़ा हो, पर उसमें चरित्र बल तो होना ही चाहिए। इस काम के लिए मैंने सार्वजनिक रूप में स्वयं सेवकों की मांग की। उसके उत्तर में गंगाधर राव देशपांडे ने बाबा साहब सोमण और पुंडलिक को भेजा। बंबई से अवंतिका बाई गोखले आई और दक्षिण से आनंदी बाई आई। तो इन लोगों ने यहाँ पर जो है शिक्षक और शिक्षिका के रूप में जो है यह कार्य किया। मैंने छोटे लाल सुरेंद्र नाथ और अपने लड़के देवदास को बुला लिया। इसी बीच महादेव देसाई और नरहरि पारिक मुझे मिल गए थे।
महादेव देसाई की पत्नी दुर्गा बहन और नरहरि पारिक की पत्नी मणि बहन भी आई। मैंने कस्तूरबा बाई जो है उनको भी बुला लिया। शिक्षकों और शिक्षिकाओं का इतना संग काफ़ी था। श्रीमती अवंतिका बाई और आनंदी बाई की गिनती तो शिक्षकों में हो सकती थी, पर मणि बहन पारिक और दुर्गा बहन देसाई को सिर्फ़ थोड़ी सी गुजराती आती थी। कस्तूरबा बाई की पढ़ाई तो नहीं के बराबर थी, ये बहनें hindi भाषी बच्चों को किस प्रकार पढ़ाती। चर्चा करके मैंने बहनों को समझाया कि उन्हें बच्चों को व्याकरण नहीं बल्कि रहन सहन तौर तरीका सिखाएँ। पढ़ना लिखना सीखने की अपेक्षा उन्हें स्वच्छता के नियम सिखाएँ। उन्हें ये बताया कि hindi, गुजराती, मराठी इसमें कोई बड़ा भेद नहीं है। पहले दर्जे में तो मुश्किल से अंक लिखना सिखाना है, अतएव उन्हें कोई कठिनाई होगी ये नहीं। परिणाम यह निकला कि बहनों की कक्षाएँ बहुत अच्छी तरह चलने लगी। बहनों में आत्मविश्वास उत्पन्न हो गया और उन्हें अपने काम में रस भी आने लगा। अवंतिका बाई की पाठशाला आदर्श पाठशाला बन गई। उन्होंने अपनी पाठशाला में प्राण फूंक दिए। उनकी योग्यता भी काफी थी। इन बहनों के द्वारा गाँव के स्त्री समाज में भी हमारा प्रवेश हो सका। ठीक है, तो ये इनकी आत्मकथा है जिसको हम पढ़ रहे हैं, इसको पढ़ते जाइए। पर मुझे पढ़ाई की व्यवस्था करके ही रुकना नहीं पड़ा। गाँव में गंदगी की कोई सीमा न थी। गलियों में कचरा, कुओं के आसपास कीचड़, बदबू, आँगन इतने गंदे कि देखे न जा सके। बड़ों की स्वच्छता की शिक्षा जो है वहाँ जरूरत थी। बड़ों को चंपारण के लोग रोगों से पीड़ित देखे जाते थे। जितना हो सके उतना सफाई का काम करके लोगों के जीवन के प्रत्येक विभाग में प्रवेश करने की हमारी वृत्ति थी। तो यहाँ पर महात्मा गांधी जो बिहार में चंपारण क्षेत्र था, चंपारण गाँव था जो था, वहाँ की बात करते हैं। किस तरीके से वहाँ अशिक्षित लोग थे, वहाँ गंदगी थी, लोगों को किसी तरीके से सफाई में रहना और थोड़ा सा शिक्षित तौर तरीके से चलना फिरना रहना, ये सब कुछ सिखाया जाने लगा। इस गाँव में डॉक्टरों की सहायता की जरूरत थी, अतः मैंने गोखले की सोसाइटी से डॉक्टर देव की मांग की। उनके साथ मेरी स्नेह गांठ तो बन ही चुकी थी। छह महीनों के लिए उनकी सेवा का लाभ मिला। उनकी देखरेख में शिक्षकों और शिक्षिकाओं को काम करना पड़ता था। सबको यह समझा दिया गया कि कोई भी निलहों के विरुद्ध की जाने वाली शिकायतों में न पड़े, राजनीति को न छुए। शिकायत करने वालों को मेरे पास भेज दें, कोई अपने क्षेत्र के बाहर एक कदम भी न रखें। चंपारण के इन साथियों का नियम पालन अद्भुत था। मुझे ऐसा कोई अवसर याद नहीं आता जब किसी ने दी हुई सूचनाओं का उल्लंघन किया हो। तो ये जो है आत्मकथा गांधी जी की है, मेरी आत्मकथा सत्य के प्रयोग। ठीक है, तो यहाँ पर ज्यादा नहीं, तीन चार क्वेश्चन जो हैं वो निकल कर आएँगे। तो चैप्टर जो है वो मुझे complete करना था, इसलिए मैंने कुछ भी नहीं छोड़ा है। सेवन्थ क्लास जो है वो आप लोगों की complete करवा दी है। तो यहाँ पर अभ्यास प्रश्न जो हैं वो इसके नहीं हैं, इसमें से एक दो क्वेश्चन जो हैं वो अगर निकलेंगे तो वो मैं आप लोगों को क्वेश्चन आंसर के माध्यम से करवा दूंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम करेंगे सेवन्थ क्लास के क्वेश्चन आंसर। ठीक है, तो यहाँ चैप्टर complete होता है। इसी तरीके से हम लोग चीजें जो है वो पूरी करते हुए चलेंगे। Thank you.